नमस्कार, मैं advocate naresh_kudal आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल vidhan ka Gyan पर। दोस्तों, आजकल matrimonial cases काफ़ी बढ़ गए हैं। जब हम क्लाइंट की पूरी बात सुनते हैं तो कई बार ऐसा लगता है कि पति पत्नी में आपस में काफ़ी टाइम से बातचीत नहीं हुई या दोनों के परिवार एक दूसरे के कांटेक्ट में नहीं हैं और उनकी परिस्थितियों को समझकर ऐसा लगता है कि कोई कोर्ट कार्यवाही करने के पहले नोटिस देना उचित होगा। ऐसे में काफ़ी क्लाइंट ये पूछते हैं कि क्या डिवोर्स या मेंटेनेंस का केस फाइल करने के पहले भी legal notice देना ज़रूरी होता है। काफ़ी लोग ये तर्क भी करते हैं कि अगर ऐसी कार्यवाही के पहले legal notice ज़रूरी नहीं होता तो वकील लोग इसकी सलाह क्यों देते हैं। आज के वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं कि डिवोर्स या मेंटेनेंस के केस के पहले नोटिस देने के क्या फ़ायदे हो सकते हैं और नोटिस देते टाइम किन-किन बातों का ध्यान हमें रखना चाहिए। लेकिन टॉपिक को शुरू करने के पहले मेरी आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, ताकि नए आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। सबसे पहले हम बात करें कि क्या डिवोर्स, मेंटेनेंस या फिर डोमेस्टिक वायलेंस का कोई भी केस करने के पहले अपोजिट पार्टी को नोटिस दिया जाना ज़रूरी होता है, तो इसका सीधा सा जवाब है नहीं। तो फिर कुछ वकील नोटिस देने की सलाह क्यों देते हैं? इसका सबसे पहला कारण तो ये है कि नोटिस देने से आप आगे की लीगल कार्यवाही के ग्राउंड्स को तय कर देते हैं, जिससे आपके विपक्षी को पता चल जाता है कि अगर वो मामले का निपटारा बिना कोर्ट के नहीं करता तो उस पर किन-किन आधारों पर कार्यवाही की जाएगी। इससे एक तो विरोधी पक्षकार को अपनी बात कहने का मौका मिल जाता है और दूसरी बात, मामले में कंप्रोमाइज होने की संभावनाएं भी बन जाती हैं। जैसा मैंने पहले बताया कि काफ़ी सारे matrimonial disputes में पति-पत्नी या परिवारों में आपस में दूरियां बन जाती हैं और बातचीत नहीं होती। इस कारण से एक दूसरे के प्रति शिकायतें भी बढ़ती जाती हैं। ऐसे में जब legal notice दिया जाता है तो सामने वाली पार्टी को एक चांस मिलता है कि अगर उसके दिमाग में राजीनामा यानी कंप्रोमाइज़ करने की कोई बात है तो वो नोटिस पर रिस्पॉन्ड कर सकता है। इससे होता ये है कि आपको कोर्ट में जाकर कंटेस्ट नहीं करना पड़ता और कोर्ट की कार्यवाही में लगने वाला टाइम और रुपए दोनों बच जाते हैं। इसके बाद बात करें मेंटेनेंस या परमानेंट एलिमनी की, तो नोटिस के जरिए इनकी भी मांग की जा सकती है और विरोधी पक्षकार सहमत हो तो इसके लिए कंप्रोमाइज़ या नेगोशिएशन कर सकता है और हो सकता है कि इतने में ही बात बन जाए, दोनों पार्टी किसी एक पॉइंट पर एग्री हो जाएं। मेंटेनेंस के मामलों में पेटिशन पेश करने वाले को ये भी बताना पड़ता है कि उसने मेंटेनेंस की मांग की और विरोधी पक्षकार ने पेमेंट नहीं किया तो नोटिस दिया जाने की स्थिति में उस नोटिस को कोर्ट में पेश करके इस बात को भी साबित किया जा सकता है। एक और बात कि कोर्ट केस करने की बजाय नोटिस देने से एग्रेशन इतना नहीं बढ़ता। कोई पार्टी सीधे कोर्ट केस कर दे तो सामने वाली पार्टी इसे अपनी प्रतिष्ठा के खिलाफ मान सकती है और फिर एक गुस्सा बन जाता है कि अब तो कोर्ट में ही देखेंगे। लेकिन अगर नोटिस दिया हुआ हो तो एग्रेशन इतना नहीं बनता और काफ़ी संभावनाएं बन जाती हैं। दोस्तों, काफ़ी मामलों में तो नोटिस का रोल बहुत ही इम्पोर्टेंट हो सकता है, क्योंकि कई बार एक नोटिस से ही कंटेस्टेड केस कंप्रोमाइज़ केस में चेंज हो जाता है। नोटिस के बाद जो बातचीत होती है उससे पार्टीज सहमति के आधार पर डिवोर्स लेने के बारे में भी सोच सकते हैं, जिसमें टाइम भी कम लगता है और एक दूसरे पर कोई एलिगेशन भी नहीं लगाना पड़ता। और सबसे अच्छी बात कि जहां केवल कम्युनिकेशन गैप के कारण से दूरियां बढ़ गई है, नोटिस उस गैप को ख़त्म करता है, जिससे कई मामलों में शादी टूटने से बच भी जाती है और पति पत्नी को फिर से नई शुरुआत करने का मौका भी मिल सकता है। इतनी सारी बातों से ये तो साफ है कि मैट्रिमोनियल मामलों में ज़रूरी नहीं होने के बावजूद भी लीगल एक्शन लेने के पहले नोटिस ज़रूर देना चाहिए। अब बात करते हैं कि नोटिस कैसे तैयार करना चाहिए और किन बातों का ध्यान हमें रखना ज़रूरी होता है। सबसे ज़रूरी बात कि नोटिस तैयार करने में सारे अवेलेबल ग्राउंड्स लिखने चाहिए। जैसे अगर डिवोर्स चाहा जा रहा है तो डिवोर्स किन ग्राउंड्स पर मांगा जाएगा, उसके बाद मेंटेनेंस की रकम क्या होगी, अगर परमानेंट एलिमनी की डिमांड की जा रही है तो उसकी अमाउंट क्या होगी, अगर कोई बच्चा है तो उसकी कस्टडी किसके पास रहेगी या उसके भविष्य में क्या अधिकार होंगे। सारे ग्राउंड्स लिखने के बाद आप अपने सामने वाली पार्टी से जो रिलीफ चाहते हैं उसे भी एकदम स्पष्ट शब्दों में लिखना चाहिए। ध्यान रहे, रिलीफ क्लियर होने के साथ साथ प्रैक्टिकल भी होनी चाहिए। अगर पार्टीज़ में आपस में पहले से कोई लिटिगेशन पेंडिंग है तो उसके बारे में भी नोटिस में लिखा जाना चाहिए। नोटिस तैयार कर लेने के बाद बात आती है कि उसे किस तरह से भेजा जाए। हालांकि आजकल डिजिटल युग है, नोटिस ईमेल के ज़रिए भी भेजा जा सकता है, लेकिन नोटिस भेजने और सामने वाली पार्टी को नोटिस मिलने के बारे में साबित करने के लिए सबसे सुविधाजनक तरीका है रजिस्टर्ड डाक। नोटिस रजिस्टर्ड डाक विद एडी से भिजवाना चाहिए। आप चाहें तो नोटिस की एक कॉपी ईमेल से भी भेज सकते हैं। नोटिस की एक कॉपी को अपने पास रखना चाहिए और पोस्टल रसीद और एक्नॉलेजमेंट को सेफ रखना चाहिए ताकि कोर्ट केस की नौबत आने पर उसमें पेश किए जा सकें। एक सवाल ये भी आता है कि नोटिस कितने टाइम का होना चाहिए। तो चूंकि ये नोटिस लीगल रिक्वायरमेंट नहीं है, इसलिए वैसे तो कोई टाइम प्रेस्क्राइब नहीं होता, लेकिन फिर भी कम से कम पंद्रह दिन का नोटिस तो देना ही चाहिए ताकि सामने वाली पार्टी को रिस्पॉन्ड करने के लिए सफिशिएंट टाइम मिल जाए।
और अच्छा होगा कि आप कोई भी कार्यवाही भी पंद्रह दिन के बाद भी सात आठ दिन रुक कर ही करें। काफ़ी लोग ये भी पूछते हैं कि क्या नोटिस एडवोकेट का ही होना ज़रूरी है, तो किसी भी नोटिस के लिए ज़रूरी नहीं है कि वो एडवोकेट का ही हो, लेकिन एक अच्छा एडवोकेट सारे लीगल एस्पेक्ट्स को समझता है, जबकि आम आदमी काफ़ी बार नोटिस को ठीक से ड्राफ्ट करने में भूल कर सकता है। इसलिए अच्छा यही होगा कि आप एक अच्छे एडवोकेट से ही अपना नोटिस तैयार करवाएं। एक बात और कि नोटिस देने के बाद जवाब देना या जवाब ना देना सामने वाली पार्टी पर डिपेंड करता है। कई बार नोटिस का जवाब दिया जाता है और कई बार नहीं भी दिया जाता, लेकिन दोनों ही परिस्थितियों में अगर आपको ज़रूरी लगे तो आप अपने नोटिस के आधार पर लीगल एक्शन ले सकते हैं। लेकिन अगर सामने वाली पार्टी ने नोटिस का कोई जवाब दिया है तो जवाब को ध्यान में रखते हुए ही पिटीशन तैयार करनी चाहिए और उसी हिसाब से ड्राफ्टिंग करनी चाहिए। दोस्तों, उम्मीद है मैट्रिमोनियल केसेस में नोटिस की इंपॉर्टेंस को आप समझ पाए होंगे। इसके अलावा भी आपके कोई सवाल हैं या आप अपने किसी मामले में मुझसे राय लेना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के नंबरों पर WhatsApp करके या फिर फ़ोन करके कॉल बुक करवा सकते हैं। ऐसी ही लीगल जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में।